अब बड़ी खबर Raipur से है, जहाँ Raipur में एक बार फिर पीलिया पैर पसार रहा है। बता दें, Raipur में फिर मिले पीलिया के दो नए मरीज। Raipur में टाइफाइड के भी दो मरीज मिले हैं और जागृति नगर और त्रिमूर्ति नगर में घर घर की जांच होगी। बता दें, अब तक लगभग आधा दर्जन से ज्यादा पीलिया मरीज मिल चुके हैं। बड़ी और अहम जानकारी Raipur से है, जहाँ Raipur में एक बार फिर पीलिया पैर पसारता हुआ नजर आ रहा है। Raipur में फिर पीलिया के दो नए मरीज सामने आए हैं। Raipur में टाइफाइड के भी दो मरीज मिले हैं। बता दें, अब तक लगभग आधा दर्जन से ज्यादा पीलिया मरीज मिले हैं। मेरे सहयोगी Raipur से सत्या राजपूत हमारे साथ जुड़ गए हैं। सत्या, दोबारा से Raipur में एक बार फिर पीलिया जो है पैर पसारता हुआ नजर आ रहा है, क्या कुछ स्थिति है इस समय Raipur में?
देखिए, राजधानी जो है Chhattisgarh का रोल मॉडल होना चाहिए और रोल मॉडल इसको बना के रखना चाहिए। इससे क्या है, दूसरे क्षेत्र को इससे सीखने को मिलता है। लेकिन अब हालात कुछ इस तरह है कि गंदे पानी का सप्लाई राजधानी में हो रहा है तो पूरे प्रदेश की हालात को समझा जा सकता है कि कैसे पानी सप्लाई हो रहा होगा और वहाँ की क्या स्थिति है। गंदे पानी के निपटारा के लिए हर बार दावा किया जाता है कि इस साल पीलिया को राजधानी में घुसने नहीं देंगे। स्वच्छ पानी और शुद्ध पानी, मीठा पानी लोगों तक पहुंचाने का निगम का दावा था, लेकिन पिछले बार जो हालात हमने देखे हैं कोरोना के बीच में पीलिया ने लोगों के जीना मुहाल कर दिया था, कई लोगों की मौत भी हुई और सैकड़ों लोग पीलिया से ग्रसित हुए थे। लेकिन इस बार जो है थोड़ी राहत तो थी, लेकिन अंत में गर्मी के विदाई के दौरान पीलिया ने दस्तक दे दी है और एक एक करके पीलिया मरीजों की संख्या जो है बढ़ती जा रही है और जैसे जैसे कैंप लग रहे हैं मरीज निकल कर सामने आ रहे हैं। अभी अगर हम बात करें तो अभी ये ताज़ा मामला जो है जागृति नगर और त्रिमूर्ति नगर का है, जहां पे कल कैंप लगाया गया था और पीलिया के मरीज जो है सामने है। साथ में ही पांच एनीमिया के भी मरीज जो है सामने आए हैं। जांच के दौरान पता चला तो ये खून की कमी से होने वाली बीमारी है और पीलिया की बात करें तो ये गंदा पानी से, तो आ, ये गंदा पानी से स्पष्ट हो गया। स्वास्थ्य विभाग के रिपोर्ट को कहना है कि ये गंदा पानी के सप्लाई से हुआ है और इसकी शिकायत लगातार की जा रही है, बावजूद इस पर कोई कार्रवाई नहीं हुई है। खामियाजा जो है आम जनता को भुगतना पड़ रहा है। तो इससे सोचा जा सकता है कि निगम के जो जिम्मेदारी है, मूलभूत जो जरूरत है, पानी है, बेहद ही जरूरत का चीज़ है, लेकिन इसमें भी जो है गंदा पानी सप्लाई हो रहा है। तो अधिकारी कितने जागरूक हैं? अगर निगम की कार्रवाई की बात करें तो ये पानी के सप्लाई को लेकर, पानी की कमी को लेकर इकतीस अधिकारियों का नंबर जो है जारी किया गया है, उन्हीं को नोडल नियुक्त किया गया है और उनको तत्काल जो है समस्या के समाधान के निदान के लिए निर्देशित किया गया था। लेकिन यहाँ अगर हम बात करें जागृति नगर की तो पाँच दिनों तक वो लोग शिकायत करते रहे कि घर घर गंदा पानी पहुंच रहा है, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं हुई, कोई सुनवाई नहीं हुई।
जी
नतीजा ये रहा कि वहां पीलिया ने पैर पसार दिया और लोग जो है हॉस्पिटल पहुंचने लग गए हैं। तो आखिर ये इस, और इन तमाम मुद्दों को लेकर महापौर से बातचीत हुई और वो और उनका कहना था कि हम पाइपलाइन का जांच कराएंगे और जांच करा के पाइपलाइन रिपेयरिंग करेंगे। तो यहाँ बड़ा सवाल यही है, कहीं ना कहीं इस तरह के बयान से, इस तरह रवैये से अधिकारी जो है बेलगाम हो रहे हैं, उनका जो निरंकुशता है वो बढ़ती जा रही है। यहाँ पे जो लापरवाही बरतने वाले जो अधिकारी हैं उन पे कार्रवाई करने की जरूरत थी, ना कि पाइपलाइन पे जांच करने की। जांच करना जरूरी है और लोगों तक पानी भी पहुंचाना जरूरी है, लेकिन जो लापरवाह अधिकारी हैं उन पे कार्रवाई होता तो कहीं ना कहीं ऐसे लापरवाही आगे नहीं होती। तो ये पूरे सवाल खड़े कर रहे हैं कि राजधानी में जो है गंदा पानी का सप्लाई हो रहा है, लोग परेशान हो रहे हैं, पीलिया से ग्रसित हो रहे हैं। तब देखना यही होगा क्योंकि जो जांच का दौर जारी है और एक एक करके मरीज सामने आ रहे हैं, अब ये आंकड़ा कहां तक पहुंचती है, क्योंकि राजधानी में जब जब पीलिया ने पैर पसारा है आंकड़ा सैकड़ों में जो मरीज सामने आए हैं।
जी बिल्कुल, जागृति नगर और त्रिमूर्ति नगर में अब हर घर जांच होगी। बहुत बहुत शुक्रिया सत्या हमें तमाम जानकारी देने के लिए।